तो इस वीडियो में जो हम प्रीमियर लीग का मैच कवर करने वाले हैं, वो रहेगा Crystal Palace vs Brighton के बीच। मैच का वेन्यू होगा पैलेस लंदन। रात में 12:30 AM पे मैच स्टार्ट होने वाला है। अब दोस्तों जो ये दो क्लब्स हैं, Crystal Palace और ब्राइटन, ये दोनों प्रीमियर प्रीमियर लीग के मिड टेबल के क्लब माने जाते हैं। लेकिन अगर मैं आपको इस सीजन का पॉइंट्स टेबल दिखाऊं तो ब्राइटन ने इस न्यू सीजन में अभी तक बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव स्टार्ट किया है। अगर आप देखेंगे अभी नंबर सिक्स पोजीशन में और पाँच में से वो अपने चार मैच जीत चुका है, एक मैच उन्होंने हारा है। पाँच मैचेस में सात गोल मारे, लेकिन अगर आप उनका डिफेंस देखेंगे बहुत सॉलिड है, सिर्फ चार गोल कंसीड किए हैं। और अगर आप एक चीज़ देखेंगे जो अभी के लिए करंट सिचुएशन में इनके टॉप के राइवल्स हैं, यानी कि टॉप ऑफ द टेबल के सभी टीम्स ने छः छः मैचेस खेलने हैं, ब्राइटन के मैच है पाँच और उनके पॉइंट है बारह। अब अगर आज ब्राइटन आज के मैच में Crystal Palace को हरा देती है तो इनके छः मैचेस में पंद्रह पॉइंट हो जाएंगे और ब्राइटन पहुंच जाएगी टॉप ऑफ द टेबल में। तो I think ऐसा प्रीमियर लीग के स्टार्ट से पहले तो किसी ने नहीं सोचा होगा, इवन ब्राइटन फैंस ने भी नहीं सोचा होगा कि वो स्टार्टिंग में टॉप ऑफ द टेबल में पहुंच सकते हैं, मतलब पाँच छः मैचेस के बाद। तो ये मैच ब्राइटन के लिए इंपॉर्टेंट होगा, प्लेयर्स लोगों की मोटिवेशन लेवल भी हाई होगी, क्योंकि उनके प्लेयर्स के पास, मतलब उनकी टीम के पास टॉप ऑफ द टेबल में पहुंचने का एक बहुत सुनहरा मौका है। तो ब्राइटन के लिए मैं समझ सकता हूँ कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैच होने वाला है। ओवरऑल मैंने ब्राइटन को जितना भी देखा है लास्ट सीजन, लास्ट के सीजन से मैं प्रीमियर लीग में देख रहा हूँ दोस्तों, ये टीम डिफेंसिवली हमेशा सॉलिड रहती है, बस इनको प्रॉब्लम कहाँ आती है थोड़ा बहुत अटैकिंग में, लेकिन इस सीजन वो भी ठीक ठाक कर रहे हैं, लास्ट सीजन भी ठीक ठाक किया था। और इनके जो मैनेजर है ग्राहम पॉटर, वो एक टैक्टिकल जीनियस है। आप देखना वो फ्यूचर में किसी बड़े क्लब को मैनेज करेंगे, बहुत जीनियस है और बहुत अच्छे तरीके से वो ब्राइटन के साइनिंग्स करता है, बहुत अच्छे तरीके से कॉम्पैक्ट इनका स्टाइल में खेलते हैं। तो देखते हैं, अब हम बात करते हैं Crystal Palace की। पैलेस अभी फिफ्टीन पोजीशन में, ऑल्दो पैलेस ने आप देखा होगा इस सीजन से पहले मैनेजर चेंज किया, पैट्रिक विएरा जो आर्सेनल की लीजेंड है वो Crystal Palace के मैनेजर है, और काफ़ी नए प्लेयर्स पैलेस में आए, कुछ पुराने प्लेयर्स पैलेस से गए, एक तरीके से रीबिल्ड हुआ है पैलेस का। और आप देखेंगे पैलेस अभी ट्रांजिशन फेज में है, स्टार्टिंग पांच मैचेस ठीक ठाक परफॉर्मेंस करा है, पांच में एक जीते हैं, दो ड्रॉज है, दो लॉसेज हैं। ऑल्दो इनको स्टार्टिंग फिक्सचर थोड़े टफ टीम के अगेंस्ट मिले, ओवरऑल पांच में पांच गोल मारे, डिफेंसिव वाइज पैलेस भी ठीक ठाक रही है, सिर्फ आठ गोल कंसीड किए हैं। तो देखा जाए ये दोनों टीम्स यहाँ पे एक दूसरे को हराने में केपेबल है, कोई भी यहाँ पे क्लियर कट फेवरेट नहीं होने वाला। स्टिल मुझे किसी टीम को बैक करना होगा, एक टीम को विक्ट्री के लिए मैं जाऊंगा ब्राइटन के साथ, बिकॉज ये इन फॉर्म भी है और मेरे अकॉर्डिंग इनकी जो स्क्वाड क्वालिटी है अभी वो as compare to Crystal Palace काफ़ी अच्छी है। बट यहाँ पे Crystal Palace भी ब्राइटन को हरा सकती है, ब्राइटन भी Crystal Palace को हरा सकती है, और ये बोथ टीम टू स्कोर करके ड्रॉ भी हो सकता है। हर एक रिजल्ट इस मैच में पॉसिबल है, मैच ओपन है, कोई भी टीम यहाँ पे क्लियर कट फेवरेट नहीं है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग स्लाइट फेवरेट ब्राइटन होगी। फिलहाल मैं आपको दोनों टीम्स का लास्ट मैच दिखाता हूँ। तो ब्राइटन ने अपने पिछले मैच में दो एक से इंप्रेसिव लेस्टर सिटी को हरा दिया, मोपे और वेलबेक का गोल आया।
और Crystal Palace अपने पिछले मैच में तीन जीरो से टॉप साइड लिवरपूल से हार गई। तो पैलेस अपने पिछले मैच में हार के आ रही है, ब्राइटन अपने पिछले मैच में टॉप साइड लेस्टर को हरा के आ रही है। तो जो लास्ट मैच की फॉर्म है वो भी यहाँ पे ब्राइटन की अच्छी है। तो फिलहाल के लिए स्मॉल लीग में स्लाइट फेवरेट ब्राइटन को करूंगा, लेकिन अगर आप चाहें स्मॉल लीग में Crystal Palace को भी फेवर कर सकते हैं। मुझे आपके अपोनेंट का भी कोई अंदाजा नहीं है वो किसको किसको फेवर करके लाएगा, लेकिन मैं यहाँ पे हल्का रिस्क तो लूंगा क्योंकि जब रिस्क लेंगे तभी हमें अच्छा रिवॉर्ड भी मिलेगा। इस वजह से मैं यहाँ पे स्लाइटली ब्राइटन को फेवर करके टीम अपनी बनाने वाला हूँ। तो फिलहाल हम प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। लिंक है Telegram का डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, पहले ब्राइटन की बात करेंगे जो मेरे अकॉर्डिंग स्लाइट फेवरेट है, हैवी फेवरेट मैं नहीं कह रहा हूँ, स्लाइट फेवरेट है। तो वेबस्टर और म्यूपो बाहर है। अब ब्राइटन मेरे अकॉर्डिंग स्लाइट फेवरेट है, तो मे बी सिक्स फाइव का कॉम्बिनेशन में ले जाऊँ, यानी कि छह ब्राइटन के प्लेयर्स और पांच प्लेयर पैलेस के, या मैं सेवन फोर ले जाऊँ, सात प्लेयर ब्राइटन के, चार प्लेयर पैलेस के। लेकिन स्लाइट फेवरेट ब्राइटन है तो ज़्यादा प्लेयर्स में इनके ही पिक करने वाला हूँ। तो देखते हैं रॉबर्ट सेंचेज इनके गोलकीपर होने वाले हैं, तीन इनके डिफेंडर यानी कि थ्री इन द बैक में वेल्टमैन, शेन डफी और लुइस डंक। अब दोस्तों ये तीन बंदे ही सिर्फ डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड है और मैं सजेस्ट करूंगा तीनों को आप पिक कर लीजिए, क्योंकि अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा मैं ब्राइटन को करूंगा, बहुत सॉलिड डिफेंडर है, खासतौर पर डफी और डंक को तो हंड्रेड परसेंट पिक कीजिए, दोनों हेडर्स में बहुत बहुत सॉलिड है। डफी ने तो न्यू सीजन बहुत अच्छा स्टार्ट किया है और डफी इस सीजन ऑलरेडी एक गोल हेडेड गोल मार चुके हैं, बहुत अच्छे टैकल्स इंटरसेप्शन कर रहे हैं, पीछे से ये दोनों लॉन्ग बॉल्स भी देते हैं और डंक भी कभी भी रैंडम हेडेड गोल मार सकते हैं। तो ये दोनों मैं श्योरली पिक करूंगा। अभी के लिए मैं तीनों ले जा रहा हूँ तो वेल्टमैन को भी पिक करूंगा। अगर आपको किसी एक को ड्रॉप करना है इनके तीन डिफेंडर में, देन मे बी आप वेल्टमैन को ड्रॉप करके इनके या तो गोलकीपर पिक कर सकते हैं या सिर्फ इनके तीन ही डिफेंडर आप पिक कर सकते हैं। ऑल्दो यहाँ पे जो वेल्टमैन है इनके पास असिस्ट पोटेंशियल है, लेकिन ये यहाँ पे राइट सेंटर बैक पोजीशन में खेलेंगे जहाँ से थोड़ा बहुत असिस्ट पोटेंशियल कम होता है। अगर ये ऐसा राइट बैक खेले होते तो मैं वेल्टमैन को श्योरली पिक करता, क्योंकि यहाँ से ओवरलैपिंग रन्स भी बनाते, लेकिन अभी ये राइट सेंटर बैक खेल रहे हैं तो मेरे अकॉर्डिंग इतने ज़्यादा ओवरलैपिंग रन्स नहीं बनाने वाले। स्टिल अभी के लिए मैं तीनों को पिक करना हूँ, किसी कर रहा हूँ, किसी एक को ड्रॉप करना है, आप वेल्टमैन को ड्रॉप कर सकते हैं। अब जो इनके दो विंग बैक्स है बहुत बहुत इंप्रेसिव है और मेरे अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा इनकी पूरी टीम में हार्डवर्क यही दोनों बंदे करते हैं। एक है शॉली मार्च जो इनका राइट विंग बैक है, दूसरा है इनकी न्यू साइनिंग मार्को कुकुरेया। अब आपने कुकुरेला का नाम जरूर सुना होगा दोस्तों, फॉर्मर बार्सिलोना प्लेयर है। लास्ट दो सीजन ये हेटाफे नाम के क्लब में खेले थे जो ला लीगा में खेलता है, और आपने देखा होगा हेटाफे के one of the best player Cucurella थे। और ये एक ऐसा बंदा है जो ऑफेंसिव वर्क तो करता है, डिफेंसिव पॉइंट भी बंदा देने में केपेबल है। और जो मैं इनकी हाईलाइट देख रहा था जो पिछले मैच था लेस्टर के अगेंस्ट, उसमें इन्होंने जो लेस्टर के राइट बैक थे रिकार्डो परेरा, उनको बहुत ज़्यादा तंग किया था अपने ओवरलैपिंग रन से। पेस भी बहुत अच्छा, एक दो बार नटमेग भी कर दिया था उनको और बहुत क्लोज आए थे असिस्ट देने के भी। अभी के लिए सिलेक्शन का मौका बंदे नहीं लेंगे, लेकिन मैंने कुकुरेला का गेम पास्ट में देखा है तो मैं इनको ट्रस्ट करके यहाँ पे इनको पिक करने वाला हूँ। ये एक ऐसा प्लेयर है जो ओपन प्ले से गोल असिस्ट श्योरली कर सकता है। मार्च भी अच्छे हैं, लेकिन मार्च कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस नहीं करते सोली मार्च, लेकिन सोली मार्च को भी मैंने ओपन प्ले से गोल असिस्ट करते हुए देखा है, तो सोली मार्च को भी आप कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन अभी के लिए मैं इनके पहले विंग बैक यानी कि कुकुरेला के साथ जाने वाला हूँ। अब मिडफील्ड में खेलेंगे वाइवेस बिसुमा और एडम ललाना। अब दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग अगर मैंने जितने भी मैचेस देखे ब्राइटन के, इस टीम का मुझे बेस्ट प्लेयर किसी को बोलना हो तो मैं बिसुमा को बोलूंगा। अगर आपने ब्राइटन का गेम देखा होगा तो श्योरली आपको भी बिसुमा बेस्ट प्लेयर लगे होंगे। क्या बेहतरीन मिडफील्डर है बिसुमा, डिफेंसिव वर्क करते हैं, बहुत ज़्यादा टैकल्स, बहुत ज़्यादा इंटरसेप्शन, पासेस बनाते हैं, चांस क्रिएट करते हैं, रैंडम गोल असिस्ट करने में केपेबल है, कंप्लीट मिडफील्डर है। और पिछले मतलब अभी जो है ट्रांसफर विंडो हुई, पूरी ट्रांसफर विंडो में लिवरपूल, मैन यूनाइटेड जैसे क्लब इनके पीछे थे, ऑल्दो ब्राइटन ने इनको सेल नहीं किया, लेकिन जल्दी ये किसी बड़े क्लब में दिखाई देंगे जिस तरह का परफॉर्मेंस कर रहे हैं। श्योरली मैं यहाँ पे बिसुमा को पिक करने वाला हूँ। मेरे अकॉर्डिंग इस टीम का बेस्ट प्लेयर वाइवस बिसुमा है। एडम ललाना का आपको सिलेक्शन हाई दिखा होगा बिकॉज ये फॉर्मर लिवरपूल प्लेयर है, एक बहुत नोन नेम है। लेकिन अब यहाँ पे ना ब्राइटन में एक तो ललाना की एज हो गई थर्टी थ्री थर्टी फोर के हो गए, और अब यहाँ पे इनके जो रोल है ग्राहम पॉटर ने वो सेंट्रल मिडफील्डर का बना दिया। अब उतना ज़्यादा अटैक नहीं करते, मतलब उतने गोल असिस्ट नहीं आते, लेकिन जब ये लिवरपूल में खेलते थे आपको याद होगा ये गोल भी मारते थे, असिस्ट भी करते थे, बहुत ऑन टारगेट भी लेते थे। लेकिन यहाँ पे थोड़ा डिफेंसिव या सेंट्रली खेलते हैं, इस वजह से इनका पोटेंशियल है वो कम हो जाता है। ऑल्दो सिलेक्शन हाई है, ललाना जैसे प्लेयर को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, लेकिन अभी के लिए इनसे अच्छे ऑप्शन मिल रहे हैं, मैं इग्नोर कर रहा हूँ, आप चाहे अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। ललाना वाला आप कॉल पूरा आपका है, लेकिन मैं अभी के लिए जाऊंगा वाइवेस बिसुमा के साथ। फॉरवर्ड थ्री होंगे ट्रोसार्ड, मोपे और वेलबेक। अब दिक्कत क्या है ना, ये तीनों बंदे ही फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है। अब अगर हम इन तीनों को ही पिक कर लेते हैं, फिर हमें वहाँ पे क्रिस्टल पैलेस का एक बेस्ट प्लेयर है विल्फ्रिड जहा, जो ऑन पेनाल्टीज भी है, उसको ड्रॉप करना होगा। तो ये मैं पेनाल्टी वाले प्लेयर को और बेस्ट प्लेयर को क्रिस्टल पैलेस के ड्रॉप नहीं करूंगा, तो मैं भी इन तीन में मैं किसी दो को या किसी एक को पिक करूंगा। अब इन तीनों में मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे नील मोपे। नील मोपे के नंबर वन होने का रीजन यह है, एक तो अभी तक के इस सीजन के टॉप स्कोरर है, ऑल्दो इतने ज़्यादा प्रोलिफिक स्ट्राइकर नहीं है कि हर सीजन पंद्रह बीस गोल मारे, ठीक ठाक दस बारह गोल मारने वाले स्ट्राइकर हैं। लेकिन दूसरी बात क्या है ना, नील मोपे इनके पेनल्टी टेकर है। वैसे इनकी कोई कोई पेनल्टी पास्कल ग्रोस भी लेते हैं, मतलब दो पेनल्टी टेकर है, ग्रॉस है और मोपे है, लेकिन कोई जो लास्ट टाइम पेनल्टी मोपे ने ली, ग्रॉस मैदान में नहीं थे, और अगर आज भी ग्रॉस मैदान में नहीं रहते, हाई चांसेस है मोपे ही पेनल्टी लेंगे। इस वजह से मोपे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और तीन में से दो गोल ओपन प्ले से भी आए हैं, तो ओपन प्ले से भी गोल करने में केपेबल है। तो अभी के लिए मोपे तो मैं श्योरली पिक करूंगा, अच्छे खासे कैप्टन वाइस कैप्टनसी ऑप्शन भी रहने वाले हैं। इनके साथ मैं पिक करूंगा मे बी ट्रोसार्ड या वेलबेक में से किसी एक को। एक एक करके दोनों के बारे में बताता हूँ। Danny Welbeck former Arsenal and Manchester United player है, अपने जब पीक में थे बहुत गोल मारते थे, ऑल्दो ब्राइटन के लिए भी अभी इस सीजन एक गोल मारा है, लेकिन बहुत कंसिस्टेंट नहीं है। एक मैच अच्छा जा रहा है, अगले दो तीन मैचेस फ्लॉप रह रहे हैं। आप लोग ट्रस्ट करते हैं श्योरली पिक कर सकते हैं, लेकिन मैं जाऊंगा लियांड्रो ट्रोसार्ड के साथ, जो ब्राइटन क्लब का फ्यूचर है। विदाउट गोल असिस्ट भी बहुत चांसेस क्रिएट करता है, कॉर्नर किक कुछ कुछ लेता है, फ्री किक लेता है, बहुत ऑन टारगेट लेता है, ओपन प्ले से गोल असिस्ट करने में तो कैपेबल है ही। इसके साथ ही ये कॉर्नर किक लेते हैं तो इनके जो चांस क्रिएट नंबर है वो काफी ज्यादा हाई हो जाएंगे एज कंपेयर टू वेलबेक। इस वजह से मैं ट्रोसार्ड के साथ जा रहा हूँ। आपका ये वाला डिसीजन पूरा आपका है, आप शुरली ट्रोसार्ड को हटा के डैनी वेलबेक के साथ जा सकते हैं। तो ये ब्राइटन एंड हाव अल्बियन की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीजें, सभी सिनेरियोज बता दिया। अब यहाँ पे पास्कल ग्रॉस स्टार्ट करते हैं तो वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, क्योंकि वो पेनल्टी टेकर भी हो सकते हैं और बहुत अच्छा असिस्ट पोटेंशियल है उस बंदे के साथ। तो ब्राइटन के बारे में सभी चीजें, सभी सिनेरियोज बता दिए और ये अभी तक के इनके इस सीजन के स्टैट हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। लिंक है Telegram का डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। इसके साथ ही यूट्यूब चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही फुटबॉल मैचेस के प्रीव्यू वीडियोस इसी यूट्यूब चैनल में मैं पोस्ट करता रहता हूँ। अब हम बात करते हैं अपोनेंट Crystal Palace की। तो एजी और फर्ग्यूसन बाहर हैं, गुएटा इनके गोलकीपर अच्छे सेविंग पॉइंट्स हमें दे सकते हैं, तो अभी के लिए मैं इनको रिकमेंड करूंगा। नहीं तो आप चाहे रॉबर्ट सेंचेस को भी पिक कर सकते हैं, जो ब्राइटन के गोलकीपर है, वो भी बहुत अच्छे शॉट स्टॉपर हैं। चार इनके डिफेंडर है, वार्ड, एंडरसन, गुही और तारिक मिचल। अभी के लिए है ना, मैं ब्राइटन के तीनों डिफेंडर पिक कर रहा हूँ, जो उनके तीन प्लेयर डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड हैं। तो पहले से मेरे पास ऑप्शन बच रहा है एक या ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम दो डिफेंडर पिक करने का। अगर आप में से किसी को लग रहा है पैलेस की क्लीन शीट आएगी तो सीधे सीधे चारों डिफेंडर पिक कर लीजिए, बिकॉज इस मैच में तीनों रिजल्ट ओपन है। ब्राइटन विन भी हो सकती है, पैलेस विन भी हो सकती है, गोललेस ड्रॉ हो सकता है या दोनों टीम स्कोर ड्रॉ भी हो सकता है। तो सब रिजल्ट पॉसिबल है। तो आप में से किसी को रिस्क लेना है या किसी को लगता है पैलेस क्लीन शीट आएगी, चारों को पिक कीजिए। अभी के लिए मेरे को लग रहा है किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, मैं ब्राइटन को करूंगा, उनके मैक्सिमम डिफेंडर मैं पिक कर रहा हूँ, तो यहाँ से एक या दो ही डिफेंडर पिक करूंगा। उस केस में मेरी टॉप टू चॉइस रहेंगे Tyrick Mitchell and Joachim Andersen. Joachim Andersen आपको याद होगा लास्ट सीजन फुलम में खेले थे प्रीमियर लीग में, क्या बेहतरीन सीजन इनका गया था। टैकल्स करते हैं, इंटरसेप्शन करते हैं और हेडर में अच्छे हैं, रैंडम हेडेड गोल मार सकते हैं। लेकिन तारिक मिचेल हुआकिम एंडरसन से भी अच्छे टैकलर और इंटरसेप्टर ऑफ बॉल है। तो पूरा ये कॉल आपका रहेगा, आपको मिचेल के साथ जाना है, आपको एंडरसन एंडरसन के साथ जाना है। मैं स्लाइटली एंडरसन के साथ जाऊंगा क्योंकि सेट पीसेस में हमेशा ही एरियल थ्रेट रहते हैं। ऑल्दो जो ब्राइटन के डिफेंडर है वो सेट पीसेस डिफेंड करने में अच्छे हैं, दोनों डंग डफी लंबे हाइट के हैं, लेकिन still Joachim Andersen random headed goal मार सकते हैं। नहीं तो आप चाहे तारिक मिचेल के साथ भी जा सकते हैं, पूरा फिफ्टी फिफ्टी कॉल है। थर्ड चॉइस मेरी वार्ड रहेंगे, असिस्ट पोटेंशियल डिसेंट है। लास्ट चॉइस मेरी रहेंगे गुही। अब मिडफील्ड में क्वाइटे डिफेंसिव मिडफील्ड रोल में खेलेंगे, मे भी आप कंसिडर कर सकते हैं, टैकल्स इंटरसेप्शन के पॉइंट दे सकते हैं, मस्ट पिक तो नहीं है लेकिन एक ऑप्शन हो सकते हैं। इनके साथ सेम जेम्स मैकार्थर भी एक ऑप्शन हो सकते हैं जो डिसेंट ऑफेंसिव डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं। असिस्ट पोटेंशियल अच्छा है, लास्ट सीजन ठीक ठाक असिस्ट किए थे, लेकिन रेगुलर कंसिस्टेंट नहीं है। स्टिल क्वाटे मैकार्थर में आप किसी एक को कंसीडर कर सकते हैं। अब मेरे अकॉर्डिंग जो अभी तक इस टीम का सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर रहा है, जिनका बहुत अच्छा सीजन जा रहा है स्टार्टिंग फेज में, वो है कॉनर गैलेगर। अगर आप देखेंगे गैलेगर अभी तक इस टीम का जॉइंट टॉप स्कोरर है विद टू गोल्स और दो असिस्ट भी है, मैंने एक ही लिखा लेकिन इनके दो असिस्ट भी है। तो गैलेगर बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहा है, बंदा चांस क्रिएट कर रहा है, डिफेंसिव वर्क कर रहा है, ऑन टारगेट ले रहा है, गोल मार रहा है, असिस्ट कर रहा है। हंड्रेड परसेंट मैं कॉनर गैलेगर को पिक करूंगा। ये चेल्सी से यहाँ लोन में है, लास्ट सीजन ये वेस्ट ब्रॉम में खेले थे, वहाँ भी अच्छा गया था। वैसे ये प्लेयर चेल्सी के, लेकिन चेल्सी ने यहाँ लोन में भेजा है, बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो हंड्रेड परसेंट गैलेगर को पिक करने वाला हूँ। अब जो फॉरवर्ड थ्री है उसमें इस टीम का एक प्लेयर मैं हंड्रेड परसेंट पिक करूंगा, वो है विल्फ्रेड जहा। वो इस टीम का मेरे अकॉर्डिंग बेस्ट प्लेयर है। पास्ट कई सीजन से सबसे ज़्यादा गोल आप देखेंगे तो पैलेस के लिए जहा ने स्कोर किया है, असिस्ट पोटेंशियल अच्छा है और मेन बात यह है पैलेस के पेनल्टी टेकर भी है। तो जहां मैं हंड्रेड परसेंट पिक करूंगा। एक गोल एक असिस्ट कर चुके हैं अभी तक, उतना इंप्रेसिव नहीं रहा, लेकिन फिर भी बहुत क्वालिटी है, ट्रिकरी स्टांस बहुत अच्छे हैं, कभी भी असिस्ट कर सकते हैं, गोल कर सकते हैं, पेनल्टी अर्न कर सकते हैं, तो श्योरली पिक करूंगा। अगर आपको लग रहा है वन वन टू टू टाइप की स्कोर लाइन होगी या आपको लग रहा है पहले से मैच निकालेगी, तो श्योरली आप जहां को कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। इनके साथ दो प्लेयर और है, आयु और एडवर्ड। पहले जॉर्डन आयु की बात करें तो दोस्तों लास्ट दो तीन सीजन इनके बहुत अच्छे गए, लेकिन इस सीजन अभी तक उतना इंप्रेसिव परफॉर्मेंस नहीं किया। गोल स्कोरर अच्छा है, सर्विस मिलेगी, आयु गोल कर देगा, असिस्ट करने में केपेबल है। एक और दिक्कत यह है अभी तक ये सीजन अच्छा नहीं गया, थोड़े आउट ऑफ फॉर्म है। दूसरी बात यह है अब फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है, वहाँ पे हमारे पास दो तीन अच्छे ऑप्शन ऑलरेडी है, जहाँ है वहाँ से मोपे है, ट्रोसार्ड है, वेलबैक है, तो अभी के लिए मैं आयु को इग्नोर कर रहा हूँ, आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना। एडवर्ड को आप कंसीडर कर सकते हैं, इन्होंने अपने पहले डेब्यू में टॉटनम के अगेंस्ट पाँच मिनट के अंदर दो गोल मार दिए थे। और आपको याद होगा लास्ट सीजन केल्टिक में थे, स्कॉटिश लीग में बहुत गोल मारते थे, क्वालिटी है बंदे के पास, ट्रस्ट करते हैं आप, श्योरली पिक कर सकते हैं। अभी के लिए मैं मोपे, ट्रोसार्ड और जहा के साथ जा रहा हूँ। आप वहां से मेरे अकॉर्डिंग अगर ट्रोसार्ड ड्रॉप करते हैं आप एडवर्ड के साथ जा सकते हैं, अगर क्वालिटी सर्विस मिलेगी श्योरली एडवर्ड फिनिश कर देगा। लेकिन अभी के लिए आप पिक तो मैं सभी करना चाहता हूँ, लेकिन सारे तो पिक नहीं कर सकता, कोई तीन ही कर सकता हूँ, इस वजह से अभी के लिए मैं एडवर्ड को ड्रॉप कर रहा हूँ। दूसरा ये भी है अगर एडवर्ड का ऑफ डे होता है तो 65-70 मिनट के आसपास सब्सिट्यूट हो, हो सकते हैं, इनके प्लेस में क्रिस्टन बेंटे के अंदर आ सकते हैं, तो इस वजह से अभी के लिए मैं ड्रॉप कर रहा हूँ। लेकिन अगर आपको लग रहा है पैलेस फेवरेट है, श्योरली आप एडवर्ड को पिक कर सकते हैं विल्फ्रेड जहा के साथ, उसके साथ ही आपका थर्ड प्लेयर मे बी मोपे ट्रोसार्ड में कोई एक हो सकता है। तो ये क्रिस्टल पैलेस की प्रोबेबल इलेवन थी। यहाँ से भी लगभग सभी चीज़ें सभी सिनेरियोज बता दिए। इंपॉर्टेंट प्लेयर में गुएता इंपॉर्टेंट रहेंगे, एंडरसन, मिचेल, गैलेगर, जाहा, ये पांच प्लेयर तो बहुत इंपॉर्टेंट है। देन आप एडवर्ड को कंसीडर कर सकते हैं, कोयाटे मैकार्थर में किसी एक को कंसीडर कर सकते हैं। और अगर आप बहुत बड़े रिस्क टेकर हैं आप जाहा और आयु के साथ जा सकते हैं, लेकिन आयु अभी थोड़े आउट ऑफ फॉर्म है, बट कभी भी फॉर्म में आ सकते हैं, प्लेयर के अंदर क्वालिटी है। तो फिलहाल जो मेरी अभी के लिए प्रिडिक्शन है, मैं यहाँ पे स्लाइटली ब्राइटन को ही बैक कर रहा हूँ, मुझे लग रहा है टॉप ऑफ द टेबल में जा सकते हैं जिस तरह का अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। तो मेरी प्रिडिक्शन है टू वन ब्राइटन या वन नील ब्राइटन। ऑल्दो ये टू वन क्रिस्टल पैलेस भी हो सकता है, तीनों रिजल्ट पॉसिबल है। बार बार इस चीज़ को मैं तभी दोहरा रहा हूँ। तो फिलहाल जो मेरी डेमो रफ टीम है, गोलकीपर मैंने यहाँ पे पैलेस के गोएता लिए हैं, तीनों डिफेंडर में ब्राइटन के ले गया हूँ और यहाँ से मैंने हुआकिम एंडरसन लिया। आप शोली इनको भी ड्रॉप करके तारिक मिचेल ले सकते हैं। यहाँ मैंने गैलेगर लिए, बिसुमा और कुकुरेला लिए। आप कुकुरेला के प्लेस में ले सकते हैं सोली मार्च या एडम ललाना। यहाँ मैंने जहा लिए, मोपे लिए, ट्रोसार्ड लिए। अब आपको मैंने इतने ऑप्शन बता दिया फॉरवर्ड सेक्शन में, आप किसी को भी पिक कर सकते हैं, नहीं तो आप वीडियो रिवाइंड करके देख लेना, सभी ऑप्शन मैंने बताया। अभी मैं फिर से बताऊंगा तो वीडियो और ज़्यादा लंबा हो जाएगा। फिलहाल कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का कोई सेव ऑप्शन तो नहीं है। स्टिल मोपे जहाँ अगर वन वन टाइप का टू वन टाइप की स्कोर लाइन होगी, ये दोनों अच्छे रह सकते हैं। डिफेंस से शेन डफी बहुत अच्छे ऑप्शन है और कॉनर गैलेगर जो इन्फॉर्म है ये भी बहुत अच्छे ऑप्शन है। अगर आपको लग रहा ब्राइटन इजीली वन नील टाइप की स्कोर लाइन से जीतेगी, मे बी मोपे ट्रोसार्ड का कॉम्बिनेशन भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो फिलहाल अभी जो भी मेरा अपडेटेड टीम होगी, जो भी मेरा कैप्टन वाइस कैप्टन होगा, Telegram Channel में अपडेट हो जाएगी सभी team with captain vice captain. तो Telegram का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, सारे मैचेस मैं यहीं कवर करता हूँ, तो जाइए जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।